नमश्कार दोस्तों बिंग वोमन की विशेश प्रस्तुती स्वयम सिध्धा सफर आम से खास तक के एक नए एपिसोड में आपका बहुत स्वागत है दोस्तों आज के एपिसोड में हम बात करेंगे काइनात काजी की डॉक्तर काइनात काजी का जन्म फिरोजाबाद उत्रपदेश में हुआ और वे साहित्तिकार के साथ साथ एक मशूर कहानिकार, ट्रावल राइटर, फोटाग्रफर, ब्लॉगर और काफी प्रसिद्ध सोलो फीमेल ट्रावलर भी हैं इनका ट्रावलिंग के लिए उत्साहा और लेखन के लिए प्रेम इनकी तस्वीरों में भी स्पश्ट रूप से जलकता है जिस छोटे शेर से वे आती हैं, वहां बेटे का होना एक जरूरी चीज समझी जाती थी उनके माता-पिता को पहले से दो लड़कियां थी और काइनात का जन्म एक अंजाहे बच्चे के रूप में हुआ उनकी मा को बहुत समय तक अकसर ये बात कही जाती थी कि बेचारी को लड़की हो गई वे जब बड़ी हुई तब भी उन्हें यही कहा जाता था कि काश उनकी जगा बेटा हुआ होता तो अच्छा होता ये कहती हैं कि तब ही ने एहसास हुआ कि जिस तरह बेटे की वज़ा से लोगों को गर्फ महसूस होता है उसी तरह ये कुछ ऐसा करें जिससे इनके माता पिता को भी इन पर गर्फ हो ये कहती हैं कि इनका परिवार पढ़ने लिखने का शौकीन था जिस वज़ा से जब ये तीन साड़े तीन साल की थी तब से इनके घर में किताबे आने लगी और छटवी कक्षा में जब इन्होंने चीनी लोगों के यातरवतांत के बारे में पढ़ा तो इनके मन में आया कि इन्हें ये करना है काइनात की पूरी पढ़ाई केंदर विद्याले और हिंदी मीडियम स्कूल्स में हुई और हिंदी से पीजी करने के बाद इन्होंने मास कौम में बीजी किया उसके बाद इनके मन में आया कि इन्हें कुछ अलग करना चाहिए काइनात के ट्रावलिंग, लेखन और फोटोग्रिफी के ये जोश ने रहगिरी को रास्ता दिया रहागिरी भारत का पहला हिंदी ट्राविल फोटोग्रफी ब्लॉग है यहाँ ब्लॉग सिर्फ परंपराओं और एतिहासिक स्थानों को ही नहीं बलकि काइनात के सपनों और उनकी अकांगशाओं की भी सुन्दर कालीन है यह बताती हैं कि जिस उम्र में लड़कियां पेंटिंग फ्रेम करवाने जाती थी उस समय यह नक्षे फ्रेम करवाने जाती थी क्योंकि इन्हें शुरू से भूगोल बहुत रूची कर विशय लगता था और वे बहुत जादा नक्षे और दुनिया की सारी जगहों के बारे में जानने में दिल्चस्पी रखती थी काइनात कुल मिलाकर 25 राजियों दो